राधे राधे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel best notes tutorials में। दोस्तों, हमारा टॉपिक हम जो कर रहे थे लास्ट वीडियो में, वो कर रहे थे Nutrition in plants. तो हमने लास्ट वीडियो में क्या-क्या चीज़ें कवर करी थी? इंट्रोडक्शन, उसके बाद हमने न्यूट्रिशन के बारे में पढ़ा था, फिर मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन पढ़ा था, then autotrophic nutrition and photosynthesis. यहाँ तक बच्चों हमने टॉपिक्स लास्ट वीडियो में कवर कर लिए थे। एक बार आइए आज हम कवर करेंगे आपका factors affecting photosynthesis, disease, transport of materials और हेटरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। एक बार आगे बढ़ने से पहले इसे रिवाइज कर लेते हैं और अगर किसी को कोई क्वेश्चन पूछना हो, कोई क्वेरी हो तो वो कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है। आइए थोड़ा सा रिवाइज कर लेते हैं। तो हमने बच्चों क्या पढ़ा था लास्ट टाइम, लास्ट वीडियो के अंदर कि कोई भी हमारे जो लिविंग और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो इन सेवन करेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे जाने जाते हैं। अगर किसी के अंदर ये सेवन करेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट है तो वो लिविंग कहलाएगा और अगर नहीं है तो वो नॉन लिविंग कहलाएगा। हम जो इस वीडियो में कवर कर रहे हैं वो न्यूट्रिशन के बारे में कर रहे हैं, ठीक है। तो ये हमने बताया था कोई भी सब्सटेंस जिसको हम तोड़ सकते हैं केमिकल प्रोसेस के थ्रू बॉडी के अंदर, उस ताकि उसको एनर्जी मिल सके, उसको हम क्या बोलते हैं? फूड। आपने अक्सर माताओं को कहते हुए सुना होगा, मम्मियाँ कहती हैं ना कि अरे बेटा खाना खा ले तबीयत ख़राब हो जाएगी, अरे बेटा खाना खा ले तभी तो ताकत मिलेगी। वो किसने मिलेगी? क्योंकि फूड हमारे को क्या करता है? एनर्जी देने का काम करता है, जो हमारे को किस में मदद करती है? हमारी डेली एक्टिविटीज़ में, जैसे कि walking, talking, drawing and so many activities, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं न्यूट्रिशन क्या होता है। न्यूट्रिशन वो पूरा का पूरा प्रोसेस होता है जिसमें हम क्या करते हैं, कुछ भी चीज़ खाते हैं, पीते हैं और फिर उसे यूज़ करते हैं ग्रोथ और डेली एक्टिविटीज़ के लिए, उसे हम क्या कहते हैं? न्यूट्रिशन। अगर छोटी भाषा, छोटी सी डेफिनेशन बताई जाए तो क्या है? न्यूट्रिशन होता है स्टडी ऑफ फूड और वो किस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर काम करती है। न्यूट्रिशन में हमारी सारी चीज़ें आ जाती है, जैसे vitamin, protein, fats, carbohydrate, mineral, सब कुछ। फादर ऑफ न्यूट्रिशन कौन थे बच्चों हमारे? एंटोनी लेवोसायर, ठीक है। हमारे दो मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन होते हैं, ऑटोट्रॉपिक, हेटरोट्रॉपिक। हमने लास्ट वीडियो में ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कवर किया था। ऑटो का मतलब क्या होता है? सेल्फ, और ट्रॉपिक का मतलब क्या होता है? न्यूट्रिशन। यानी कि वो वो प्लांट्स जो अपना खाना खुद बनाते हैं या वो प्लांट्स जो अपना न्यूट्रिशन खुद से लेते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? उन ऑटोट्रॉप्स बोलते हैं। और वो मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या कहलाएगा? ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। फिर हमने बच्चों बात की थी कि animals और ह्यूमन बींग्स जो होते हैं वो तो प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं अपने खाने के लिए, ठीक है, उन्हें यहाँ से फूड मिल जाता है। लेकिन जो प्लांट्स होते हैं वो तो मूव नहीं कर सकते, ना ही अपना खाना बना सकते हैं, तो फिर वो अपना खाना कहाँ से लेते हैं?
तो वो बच्चों अपना खाना जो प्रिपेयर करते हैं वो किसकी मदद से करते हैं? Photosynthesis के प्रोसेस की मदद से करते हैं। ठीक है, ये हमने फिर पूरा का पूरा Photosynthesis प्रोसेस पढ़ा था कि कैसे कैसे होता है, क्या होता है। Photosynthesis टर्म किसके द्वारा दी गई थी? चार्ल्स रेड बार्न्स के द्वारा 1883 में। ओके, यहाँ पे हमने बच्चों प्रोसेस पढ़ा था। अगर शॉर्ट में बात की जाए तो Photosynthesis प्रोसेस में क्या होता है कि जो ये हमारे प्लांट्स होते हैं, ओके, आ, तो इसमें क्या होता है, जो हमारा प्लांट होता है वो क्या करता है, अपने एटमॉस्फेयर से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है, वाटर हम उसे प्रोवाइड करते हैं। सनलाइट के प्रेजेंस में क्लोरोफिल क्या होता है बच्चों, ये हमारी जो लीव्स होती है ना, यहाँ पे एक ग्रीन पिगमेंट होता है, इस लीव्स के अंदर ऑलरेडी ग्रीन पिगमेंट प्रेजेंट होता है जिसको हम बोलते हैं क्लोरोफिल। ठीक है, इसी की मदद से क्या करता है, जो प्लांट्स होते हैं अपना खाना खुद बनाते हैं। अगर ये क्लोरोफिल प्रेजेंट नहीं होगा तो ग्रीन प्लांट्स हों चाहे ग्रीन लीव्स हों, कुछ भी हो, वो अपना खाना नहीं बना पाएंगे। तो का, तो क्या होता है, सनलाइट के प्रेजेंस में क्लोरोफिल क्या होता है, वो ब्रेक होता है हमारा स्टार्च और ऑक्सीजन में। स्टार्च जो होता है वो प्लांट्स के द्वारा यूज़ कर लिया जाता है और ऑक्सीजन वो अपने एटमॉस्फेयर में रिलीज कर देता है। यहाँ तक बच्चों हमने अपनी लास्ट वीडियो में पढ़ा था, समझा था। ठीक है, अब यहाँ तक किसी को कोई क्वेश्चन है तो वो पूछ सकता है। ये देखिए, ये आपका पूरा का पूरा प्रोसेस समझा रखा है इस फोटो में। सनलाइट ले रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड ले रहा है एटमॉस्फेयर से, वाटर हम प्रोवाइड कर रहे हैं, एंड then वो ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है और शुगर या फिर स्टार्च रिलीज कर रहा है। और यही सब हमारी क्या होती है, प्रोसेस ऑफ Photosynthesis के लिए नेसेसरी कंडीशंस भी होती हैं। ठीक है, यहाँ तक किसी को कोई क्वेश्चन? ठीक है, चलिए बच्चों अब हम पढ़ेंगे आगे फैक्टर्स अफेक्टिंग Photosynthesis. वो कौन कौन से फैक्टर्स हैं जो Photosynthesis के प्रोसेस को अफेक्ट करते हैं। अब हमें ये तो पता है कि नेसेसरी कंडीशंस हमारी ही हैं, लेकिन अब वो हमारे किस तरीके से पॉजिटिवली या नेगेटिवली इफेक्ट करते हैं, अभी हमें वो पढ़ना है। जैसे कि हमने पढ़ा लाइट, कि Photosynthesis के प्रोसेस के लिए सनलाइट ज़रूरी है, लेकिन बच्चों एक बात बताइए, अगर सनलाइट पड़ती रहेगी पड़ती रहेगी पड़ती रहेगी तो क्या Photosynthesis का प्रोसेस चलता ही रहेगा, चलता ही रहेगा, चलता रहेगा? अब आपने देखा होगा जब ज़्यादा सूरज होता है, जब ज़्यादा किरणें पड़ती हैं, जब तेज़ धूप होती है तो पत्ते सूख भी जाते हैं। ठीक है, तो क्या होता है बच्चों, लाइट जो होती है वो एक मात्रा तक, up to a certain point तक ज़रूर ज़रूरी होती है। बट हाँ ये है, अगर लाइट बढ़ेगी तो हमारा जो Photosynthesis का प्रोसेस है वो भी बढ़ेगा। कार्बन डाइऑक्साइड के साथ भी इसका डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट होता है कि अगर फोटोसिन अगर हमारे पास जितनी ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड होगी, कंसंट्रेशन होगा, उतनी ज़्यादा वो ऑक्सीजन रिलीज करेगी। ठीक है, टेम्परेचर के साथ भी यही होता है। वाटर के साथ क्या होता है, सेम चीज़ होती है, अगर हम बच्चों पानी नहीं अवेलेबल होगा, लेस अवेलेबिलिटी होगी, तो क्या होगा, जो स्टोमेटा होंगे Photosynthesis में वो क्लोज हो जाएंगे और आप वो फूड प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा। ठीक है, ये सारे हमारे इनऑर्गेनिक मिनरल आयंस के बारे में बताया गया है। अगर ये नहीं होंगे तो हमारा प्रोसेस नहीं कैरी आउट हो पाएगा। फाइन। हमारे बच्चे दो तरह के न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मैक्रोन्यूट्रिएंट्स और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स। मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में हमारे कौन कौन से एलिमेंट्स आते हैं? Carbon, hydrogen, oxygen, nitrogen, phosphorus, sulphur, potassium, calcium, iron, magnesium. और मैक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से होते हैं? Copper, zinc, boron, magnesium, molybdenum. ठीक है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से होते हैं? ये वो एलिमेंट्स होते हैं जो हमें हायर क्वांटिटी में चाहिए होते हैं, मतलब प्लांट्स को। और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स कौन से होते हैं? जिनको बहुत क-, जिन न्यूट्रिएंट्स की उन्हें बहुत कम ज़रूरत पड़ती है। ठीक है, अभी आ गया था बच्चों डिफरेंशी डेफिशिएंसी ऑफ डिजीज़। ये बच्चों ये बताया गया है यहाँ इस टेबल में कि अगर कोई पर्टिकुलर टाइप का न्यूट्रिएंट नहीं मिलता प्लांट्स को तो उन्हें किस तरह की डिजीज़ हो जाती है। सबसे पहले नाइट्रोजन। अगर प्लांट के अंदर नाइट्रोजन की कमी है, हमने अभी पढ़ा कि उसे नाइट्रोजन ज़्यादा मात्रा में चाहिए होता है, तो अगर उसे नाइट्रोजन नहीं मिलेगा तो फिर क्या होगा, उसे क्लोरोसिस नाम की डिजीज़ हो जाएगी प्लांट को। इसमें क्या होता है, जो प्लांट्स की पत्तियां होती हैं वो येलो कलर की हो जाती हैं। ठीक है, फिर नेक्स्ट आता है कैल्शियम। कैल्शियम भी हमारा मैक्रोन्यूट्रिएंट था, ये देखिए था ना। अगर कैल्शियम नहीं होगा तो क्या होगा, एबनॉर्मल लीफ शेप, यानी कि जो उसकी पत्तियां हैं वो येलो भी हो जाएंगी और साथ में क्या होगा, उसकी जो लीफ की शेप है ना वो प्रॉपर नहीं आएगी। नेक्स्ट आयरन। ठीक है, आयरन की कमी से क्या होगा, जो यंग लीव्स होती हैं उनमें भी पीलापन आ जाएगा, उनकी पत्तियों में जो नई नई पत्तियां आई हैं वो पीले कलर की ही आएंगी। ये तो बच्चों आपको पता है कि आयरन हम लोगों के लिए भी ज़रूरी है। ठीक है, मैग्नीशियम, अगर मैग्नीशियम की कमी होगी तो जो पुराने पत्ते हैं उनके अंदर क्लोरोसिस हो जाएगा। और अगर फॉस्फोरस की कमी होगी तो क्या होगा, हमारी ग्रोथ अच्छी नहीं होगी प्लांट्स की। ठीक है, अब बच्चों आपने देखा ये कमी किसकी वजह से, ये सारे के सारे क्या है मैक्रोन्यूट्रिएंट्स, ये प्लांट्स को ज़्यादा मात्रा में या भारी मात्रा में चाहिए रहते हैं, ज़रूरी चाहिए रहते हैं। अगर ये नहीं होंगे तो क्या होगा, आपको ये वाली डिजीज़ हो जाएंगी प्लांट्स को। ठीक है, इसको आप ऐसे भी याद कर सकते हैं, N C I M P.
ठीक है, एमपी फॉर मध्य प्रदेश, इसको ऐसे याद रख सकते हो। एनसीआई या फिर एनआईसी, इसे कैसे भी याद रख लो। निक इन मध्य प्रदेश, ऐसे भी याद रख सकते हो, या फिर इसको कैट इन मध्य प्रदेश याद रख सकते हो। सी फॉर कैट यानी कि C for calcium, I for iron, N for nitrogen, फिर M for magnesium, P for P for phosphorus. तो इसका आपका बन गया क्या, कैट इन मध्य प्रदेश। ठीक है, ये याद रखिएगा बच्चों, क्या है इसका, कैट इन मध्य प्रदेश। तो ये आपको याद रहेगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से बच्चों बहुत ज़रूरी टॉपिक स्टार्ट हो जाता है, ट्रांसपोर्ट ऑफ मटेरियल्स। किसका, किसके ट्रांसपोर्ट की बात कर रहे हैं हम, प्लांट्स के अंदर, क्योंकि हम पूरा का पूरा भी यहाँ पे डिस्कशन किसका कर रहे हैं, प्लांट्स का। तो अब बच्चों यहाँ पे क्या समझिएगा, देखिए दो तरीके से होता है ट्रांसपोर्टेशन। पहला क्या होता है कि जो वाटर और मिनरल्स होते हैं वो रूट से अपवर्ड जाते हैं, ऊपर की साइड जाते हैं टू अदर प्लांट पार्ट्स। यानी कि जैसे मान लीजिए ये हमारा एक प्लांट है, ठीक है, तो ये हमारे क्या है, ये रूट्स हैं, यहाँ पे हमारे क्या है, वाटर दिया जा रहा है, यहाँ मिनरल्स मिल रहे हैं सॉइल से, तो ये कैसे हो रहा है, यहाँ पे ऊपर की साइड जा रहा है, मूवमेंट हो रहा है। दूसरा क्या होता है, movement of food materials synthesized in leaves to other plant parts. अभी हमने पढ़ा कि इसमें जो लीव्स होती हैं उसमें फूड बनता है। अब बच्चों फूड लीव्स में बनता है, लेकिन ये जो फूड है ये बाकी के प्लांट्स के पार्ट को भी तो चाहिए या नहीं चाहिए भाई, तभी तो ग्रो करेंगे, वरना कैसे ग्रो करेंगे। तो दो तरह के मूवमेंट हो गए, एक तो हमारा जो वाटर और मिनरल्स है ये ऊपर की तरफ जा रहा है, और दूसरा जो फूड हमारा बन रहा है लीव्स के अंदर वो कहाँ पे जाएगा, बाकी के पार्ट्स में जाएगा प्लांट्स के। ठीक है, दो तरह के मूवमेंट हो गए। Upward movement of water and minerals occurs through channels called xylem element. जो हमारा बच्चा अपवर्ड मूवमेंट होता है वाटर का और मिनरल्स का, वो किसके थ्रू होता है, जाइलम एलिमेंट्स की मदद से होता है। जो हमारे कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, रूट्स में, स्टेम्स में, लीव्स में। जो हमारे रूट, स्टेम्स, लीव्स में होता है जाइलम एलिमेंट, उनकी मदद से हम ये अपवर्ड मूवमेंट होता है। और जो हमारा फूड प्रिपेयर किया जाता है इस लीव्स में, वो सॉल्यूबल फॉर्म में किया जाता है। तो ये किसकी मदद से पूरे प्लांट्स बॉडी पार्ट में जाता है, लीव्स से सारे बॉडी पार्ट में जाता है प्लांट की। फ्लोएम, किसकी मदद से? फ्लोएम की मदद से, ठीक है, ये याद रखिएगा, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं, इनसे कभी-कभी क्वेश्चंस बन जाते हैं तो इन्हें ज़रूर याद रखिएगा। अगर अपवर्ड मूवमेंट होता है वाटर और मिनरल्स का तो वो किसकी मदद से होता है? जाइलम की मदद से होता है। और अगर लीव्स से बाकी बॉडी पार्ट में जा रहा है, leaves to all other body part, तो वो किसकी मदद से होता है, किस चैनल के थ्रू होता है? फ्लोएम की मदद से, ठीक है। अब आएंगे बच्चों, हम पढ़ेंगे हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। अभी मैंने बताया था हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन ऑटो वो होता है जिसमें हम क्या करते हैं, खुद अपना खाना बनाते हैं, जिसमें प्लांट्स अपना खाना खुद बनाते हैं। लेकिन हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन बच्चों क्या होता है, वो प्लांट्स जिसमें वो न्यूट्रिशन जो होता है वो दूसरे प्लांट से लेते हैं, उन्हें हम क्या कहते हैं, हेटेरोट्रॉप्स। और जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है उसे हम क्या कहते हैं, हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। अब यहाँ पे पढ़ते हैं most of the plants on the earth are in green. अब आपको ये पता है कि प्लांट्स है तो ग्रीन, मैक्सिमम चांसेस उसके ग्रीन होने के हैं, ठीक है। But there are certain plants which do not contain chlorophyll. लेकिन बहुत कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जो जिसमें क्या होता है, क्लोरोफिल नहीं होता। अब कुछ ऐसे हैं जिनमें लीव्स ही नहीं होती या ना कोई अदर पार्ट होता है। ऐसे जो प्लांट होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, नॉन ग्रीन प्लांट्स। और ये ऐसे जो प्लांट्स होते हैं बच्चों वो अपना खाना खुद नहीं बना पाते। ऐसे प्लांट होते हैं जो होते हैं वो दूसरे ग्रीन प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए। यहाँ तक बात समझ में आई? अभी मैंने आपको बच्चों ऊपर बताया था कि फूड बनाने के लिए प्लांट्स के अंदर किस चीज़ की ज़रूरत ज़रूरी होती है, क्लोरोफिल, जो किस में प्रेजेंट होता है, लीव्स में, ठीक है। अगर बच्चों ये क्लोरोफिल नहीं होगा तो ब-, जो प्लांट्स होते हैं वो अपना खाना स्वयं नहीं बना पाएंगे। तो इन्होंने यही कहा है कि कुछ plants, most of the plants तो हमारे ग्रीन हैं, लेकिन कुछ प्लांट ऐसे भी होते हैं जिनके अंदर या तो क्लोरोफिल नहीं होता या फिर उनकी लीव्स नहीं होती या फिर कुछ और अदर पार्ट नहीं होते। ऐसे, ऐसे प्लांट्स को हम क्या बोलते हैं, नॉन ग्रीन प्लांट, ठीक है। और ऐसे जो प्लांट्स होते हैं वो अपना खाना खुद नहीं बना पाते बल्कि दूसरे ग्रीन प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं अपने न्यूट्रिशन के लिए। यहाँ तक समझ में आया सबको? ठीक है। अब जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होगा, ऐसे मोड ऑफ न्यूट्रिशन को हम क्या कहते हैं, हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। और जो organism heterotrophic mode of nutrition को अपनाते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, हेटेरोट्रॉप्स, ठीक है। अब हमारे क्या है, इस मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे हमने जो हेटेरोट्रॉपिक प्लांट्स हैं उन्हें फॉलोइंग टाइप में डिस्ट्रीब्यूट किया है। हमारे मतलब बेसिकली बच्चों चार कैटेगरीज होती हैं हेटेरोट्रॉपिक प्लांट्स की, ठीक है। पहले क्या होती है, पैरासिटिक प्लांट, दूसरी सैप्रोफिटिक प्लांट, इंसेक्टिवोरस प्लांट और सिम्बायोटिक प्लांट्स। चार कैटेगरी समझ में आई, parasitic, saprophytic, phytic, insectivorous, symbiotic, ठीक है। अब हम इन्हीं के बारे में बच्चों पढ़ेंगे, इसको ध्यान से समझिएगा।
बहुत अच्छा टॉपिक है, अक्सर क्वेश्चन लगते हैं यहाँ से और बच्चे कंफ्यूज भी बहुत होते हैं इसके अंदर, ठीक है। इसलिए इसको बहुत ध्यान से पढ़िएगा, दोबारा सुनिएगा वीडियो को अगर नहीं समझ में आता, क्योंकि बहुत इसको डबल स्टार कर लीजिए बच्चों, ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आप किसी भी एग्जाम में बैठ रहे हैं, यहाँ से क्वेश्चन आपके लगने के पूरे पूरे चांसेस हैं। स्पेशली अगर आप CTET में बैठ रहे हैं तो यहाँ से आपको एक ना एक क्वेश्चन ज़रूर देखने में मिलेगा। और बाकी कोई भी आप टीचिंग एग्जाम है या कोई भी एग्जाम अपीयर कर रहे हैं तो यहाँ से क्वेश्चन अक्सर देखने को मिल जाते हैं, इनडायरेक्टली नॉट डायरेक्टली, ठीक है। अभी आप पढ़ेंगे आपको समझ में आएगा। तो पहले पढ़ेंगे बच्चों हम पैरासिटिक प्लांट्स के बारे में, ठीक है। पैरासिटिक प्लांट्स कौन से होते हैं बच्चों? पैरासिटिक प्लांट्स वो प्लांट्स होते हैं जो क्या करते हैं, जो दूसरे ग्रीन प्लांट्स होते हैं उनसे अपना फूड एब्जॉर्ब करते हैं, ठीक है। पैरासिटिक प्लांट्स कौन से होते हैं? पैरासिटिक प्लांट्स वो प्लांट्स होते हैं जो दूसरे ग्रीन प्लांट से अपना फूड को एब्जॉर्ब करते हैं। जिस प्लांट से वो एब्जॉर्ब करते हैं फूड को, उसको हम बोलते हैं होस्ट, ठीक है। अब वो कैसे करते हैं? वो ऐसे करते हैं बेटा कि जो पैरासिटिक प्लांट्स होते हैं ना, वो क्या करते हैं, आपके एक स्पेशल रूट डेवलप करते हैं, जिससे क्या करते हैं, जो हमारा होस्ट प्लांट होता है उसके जो टिश्यू होते हैं उनको पेनिट्रेट, यानी कि उनके अंदर चले जाते हैं। जैसे कि समझ लीजिए, मान लीजिए ये एक प्लांट है, ठीक है, ये होस्ट प्लांट है और ये हमारा कोई पैरासिटिक प्लांट है, ठीक है, ये एग्जाम्पल के लिए कह रही हूँ मैं, ये पैरासिटिक प्लांट है। तो वो ऐसे रूट्स डेवलप कर लेंगे यहाँ पे पैरासिटिक प्लांट्स कि वो क्या करेगा, इसके जो टिश्यूज होंगे इनके अंदर चला जाएगा, ठीक है। और फिर इसके अंदर जाने पर, होस्ट प्लांट्स के अंदर जाने से क्या करेगा वो, उसको जो मिनरल्स और जो वाटर की ज़रूरत है वो यहाँ से ले लेगा अपने पास, और उसकी जो रिक्वायरमेंट थी वो इससे पूरी होती चली जाएगी, ठीक है। तो इन तो क्या हुआ, ये हेटेरोट्रॉप हुआ ना, क्योंकि ये दूसरे ट्रीज पे डिपेंड है अपनी रिक्वायरमेंट के लिए, ठीक है बच्चों। तो the prepared food is generally absorbed from the root और the stem of the host plant, host plant. यहाँ तक समझ में आया? इसका बच्चों एक एग्जाम्पल है मिस्टर मिस्टलटॉय, ठीक है, जो कि लेदरी ग्रीन लीव्स होती हैं, सो वो अपना खाना खुद बना सकती हैं, बट वो क्या है, डिपेंड करती हैं होस्ट प्लांट पे अपने मिनरल्स और वाटर्स के लिए। ये याद रखिएगा, ये एक एग्जाम्पल है मिस्टलटो का, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको फोटो भी दिखाती हूँ बच्चों, ये वाली जो फोटो है ये है आपकी मिल्स्टॉल, ठीक है, ये वाली बच्चों फोटो है आपकी डॉडर या कैस्केटा प्लांट की। इसमें क्या होता है बच्चों, जो ये कैस्केटा प्लांट होता है इसके शॉर्ट रूट्स और लॉन्ग थ्रेड लाइक स्टेम होती है। ये आप देख रहे हैं कितनी लंबी लंबी झाड़ियाँ सी हैं, ठीक है। ये क्या करती है, अपना जो होस्ट प्लांट होता है उसको चारों तरफ से घेर लेती है, अपनी ब्रांचेस भेजती है अपने नेबरिंग स्टेम को और उसे घेर लेती है। और ये बिल्कुल ऐसा अपीयर होता है जैसे कोई नूडल हो या फिर जैसे जवे होते हैं ना, कुछ उस टाइप की फिगर लग रही है ना, बस ऐसे से ही होती है। आप क्या बताएं बच्चों, आपको पता है कि जो हमारा पैरासिटिक प्लांट होता है रफेल्शिया, वो सबसे ला उसका जो फ्लावर होता है वो सबसे बड़ा फ्लावर है वर्ल्ड का। ये इतना बड़ा है बच्चों कि उसका जो वेट है वो आपका टेन के जी है और जो उसका डायमीटर है वो वन ज़ीरो सिक्स सेंटीमीटर है। और इस फ्लावर की बच्चों केवल पांच पेटल्स हैं, ठीक है। इसका नाम याद रखिएगा, सबसे बड़ा फ्लावर देने वाला जो पैरासिटिक प्लांट है वो है रफेल्जिया। क्या है? रफेल्जिया, ठीक है। इसकी फोटो भी है बच्चों, ये देखिए फाइव पेटल्स है, ये टेन के जी का है बच्चों, ठीक है। यहाँ तक समझ में आई पैरासिटिक प्लांट की कहानी। अब बच्चों इस बात से एक क्वेश्चन अराइज होता है कि अगर पैरासिटिक प्लांट जो है होस्ट प्लांट पे डिपेंड करते हैं अपने फूड के लिए, अपने मिनरल्स के लिए, वाटर के लिए, किसी भी चीज़ के लिए, तो क्या इसका मतलब ये है कि वो होस्ट प्लांट को हार्म करेंगे, कोई नुकसान देते हैं? तो बच्चों ऐसा ज़रूरी नहीं है, ठीक है। ऐसा क्यों ज़रूरी नहीं है? क्योंकि ऐसे जो प्लांट्स होते हैं बहुत कम मात्रा में, ठीक है, जब हार्म करते हैं ये होस्ट प्लांट को, जो डोडर और मिस्टलटॉय है वो सीरियस प्रॉब्लम है प्लांट्स के लिए। डोडर क्या करता है बच्चों, कवर करता है हमारे वुडी प्लांट्स को और हैवी डैमेज देता है सर्टेन इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंट क्रॉप्स को, मतलब जो हमारी इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट है क्रॉप्स उनको बहुत नुकसान देता है ये जो हमारा डोडर। आप खुद देखिए ना बच्चों, जब ये कवर कर लेगा, जब ये हमारे दूसरे प्लांट को कवर कर लेगा तो वो उसकी जो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स है वो कहाँ से उगेगी, नहीं उगेगी ना। दूसरी बात, ये पैरासिटिक प्लांट है, ठीक है, क्या ये पैरासिटिक प्लांट है, तो इसमें क्या होगा, जब वो कवर कर लेगा तो उसकी जितनी भी लीव्स होगी, स्टेम्स होगी, उसके अंदर क्या होंगे, पैरासाइट्स होंगे, तो वो होस्ट प्लांट को बच्चों क्या बोलते हैं, ग्रो ही नहीं करने देगा, ठीक है। अब इससे एक क्वेश्चन और अराइज होता है, does this mean that the host plant is slowly killed off by the parasites? तो क्या इसका मतलब ये है कि जो हमारे होस्ट प्लांट्स हैं वो पैरासाइट्स के द्वारा धीरे धीरे ख़त्म कर दिए जाएंगे? तो नहीं बच्चों, ऐसा नहीं है, ठीक है। क्यों नहीं है? क्योंकि जो पैरासाइट्स हैं, जो बहुत मतलब ऐसे जो प्लांट्स हैं बहुत कम है जो मैंने अभी बताया, क्यों, तो इसलिए जो पैरासिटिक प्लांट्स हैं वो अपने होस्ट प्लांट्स पे डिपेंड रह सकते हैं, ठीक है। ये नुकसान देते हैं, जो पैरासिटिक प्लांट है ये होस्ट प्लांट को हार्म करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। रीज़न भी क्योंकि ऐसे जो पैरासिटिक प्लांट है बहुत कम है, ठीक है, इसलिए वो होस्ट प्लांट पे डिपेंड रह सकते हैं। नेक्स्ट आता है बच्चों सेप्रोफाइटिक प्लांट। क्या आता है? सेप्रोफाइटिक प्लांट। आपको पैरासिटिक प्लांट समझ में आया बच्चों? ठीक है। जो बच्चों सेप्रोफाइटिक प्लांट्स होते हैं ये विटिश होते हैं और इनके अंदर क्या होता है, ब्राइटली कलर के फ्लावर्स होते हैं, ठीक है। इन फ्लावर्स में आपकी कोई ग्रीन पत्तियां नहीं होती या फिर पत्तियां होती ही नहीं है। अब क्वेश्चन यह अराइज होता है जब उनमें पत्तियां नहीं होती या कम पत्तियां होती हैं या ग्रीन पत्तियां नहीं होती तो वो अपना खाना कैसे लेते हैं? भाई पैरासिटिक प्लांट्स तो दूसरे प्लांट्स पे डिपेंड करते हैं, तो ये कैसे लेते हैं? तो बच्चों जो सेप्रोफिटिक प्लांट्स होते हैं ये आपके जो डेड लीव्स होती हैं, डेड और डिके लीव्स होती हैं, ये उन पे डिपेंड करते हैं। जो रोटिंग मटेरियल होते हैं उन पे डिपेंड करते हैं। जो अक्सर आपने देखा ना ज़मीन पे जो हमारी पत्तियां गिर जाती हैं, ठीक है, डेड और डिके हो जाती हैं, तो ये अपने न्यूट्रिशन जो होते हैं वो उनसे लेते हैं। इसके बच्चों एग्जाम्पल क्या है? Indian pipe and coral root. इसकी फोटोज भी देख सकते हैं। This is Indian pipe and this is coral root, ठीक है। ये बच्चों जो इंडियन पाइप है ये हमारे को ज़्यादातर एशिया और नॉर्थ अमेरिका में देखने को मिलता है, और जो कोरल रूट्स है वो वर्ल्ड में सब जगह देखने को मिलता है, ठीक है। इसमें क्या है बच्चों, जो रूट्स होती हैं सेप्रोफाइट्स की, उसमें क्या होता है, उनको हम फंजाई बोलते हैं। फंजाई क्या करता है, जो भी डेड और डिके मैटर होता है उनको डाइजेस्ट कर लेता है, ठीक है। और जो फंजाई एक ऐसा डाइजेस्टिव जूस प्रोड्यूस करता है जिसकी मदद से ये जो उसने डेड और डिके मैटर को खाया है ना, वो उसको शुगर में कन्वर्ट कर देता है और इसी तरीके से उसको क्या मिलते हैं, न्यूट्रिशन मिल जाते हैं। और ऐसे उनको जो फंजाई है इनको हम क्या बोलते हैं, सैप्रोट्रॉप्स। क्या बोलते हैं, सैप्रोट्रॉप्स, ठीक है। एक बच्चों यहाँ पे इंटरेस्टिंग पॉइंट क्या है कि आ, हमारा जो आ, जो क्लासिफिकेशन है ऑर्गेनिज्म का, पहले जो फंजाई था वो हमारा इन्हीं क्लासिफिकेशन में आता था ऑर्गेनिज्म के, लेकिन अब इनका एक सेपरेट किंगडम बना दिया गया है, किंगडम फंजाई, ठीक है। और फंजाई के हमारे एग्जाम्पल्स कौन से हैं, मशरूम एंड टॉडस्टूल्स।
ठीक है, अब हम बात करेंगे बच्चों इंसेक्टिवोरस प्लांट्स की। किसकी? इंसेक्टिवोरस प्लांट्स की। ये प्लांट्स बच्चों होते हैं यूजुअली ग्रीन कलर के होते हैं, तो ये खाना तो अपना खुद बना लेते हैं, ठीक है, बट क्या होता है बच्चों, जिस सॉइल में ये रहते हैं उसमें कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है, स्पेशली नाइट्रोजन। अभी बताया था ना प्लांट्स के लिए हमारे कौन-कौन से, अ, सबसे इम्पोर्टेंट हैं, कैट इन मध्य प्रदेश, तो cat in N for nitrogen. तो ये क्या कहते हैं, ये जो इंसेक्टिवोरस प्लांट्स होते हैं ये खाना तो अपना खुद बना लेते हैं, बट क्या होता है इनके अंदर कुछ न्यूट्रिएंट्स की कमी होती है जैसे कि नाइट्रोजन। तो ये कैसे वो लेते हैं, so how hence this plants need, उनको न्यूट्रिएंट्स की जरूरत पड़ती है आउटसाइड सोर्स से। तो इंसेक्टिवोरस प्लांट्स वो होते हैं जो अपना डिराइव करते हैं कुछ या सारे के सारे न्यूट्रिएंट्स दूसरे एनिमल्स को ट्रैप करके, कैसे, मेनली इंसेक्ट्स। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स बच्चों बताए गए हैं। सबसे पहले आता है आपका पिचर प्लांट। ये फोटो दिख रही है आपको, ये पिचर प्लांट की होती है, ठीक है। इसको बच्चों इसका दूसरा नाम नेपेंथीज भी है। इसमें बच्चों क्या होता है कि इसकी जो लीव्स होती हैं ये कुछ इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है इसका, कि मतलब पॉइंटिंग हेयर्स होते हैं। तो जैसे ही कोई इंसेक्ट इसके आसपास आता है ये एक खुशबू, खुशबू छोड़ता है, और जैसे ही कोई इंसेक्ट या होता है इसके पास आता है ये उसे ट्रैप कर लेता है और उसे डाइजेस्ट कर लेता है, ठीक है। नेक्स्ट बच्चों ये है ब्लैडर्स वॉट्स। क्या ये? ब्लैडर वॉट्स। इसमें बच्चों आप देखोगे ना बड़ा सुंदर सा पियरी शेप ब्लैडर्स हैं, ये देखिए ये पियर शेप के हैं ना, ठीक है। और बहुत ही स्मॉल स्मॉल सी इसकी लीव्स हैं, स्लेंडर लीव्स, देखिए ये स्मॉल स्मॉल सी लीव्स हैं, ठीक है। तो ये क्या करता है, ये अपना जो ट्रैप डोर है इसे ओपन करता है और जब इसका शिकार आता है तो उसे इतनी जल्दी से खा लेता है कि उसे पता ही नहीं चलता, ठीक है। ये एक और एग्जाम्पल है बच्चों, सनड्यू, या इसका दूसरा नाम क्या है, ड्रोसेरा, ठीक है। इसके जो टेंटेकल्स हैं, ये, ये जो चीज़ देख रहे हैं आप ये, ठीक है, इसकी एक स्टिकी सब्सटेंस होता है बच्चों ये, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जब भी कोई इंसेक्ट आता है वो इससे चिपक जाता है और उसकी मदद से ये क्या करता है, उस इंसेक्ट को खा लेता है। एक बच्चों ये है वीनस फ्लाई ट्रैप। इसमें क्या होता है, ये आप देख रहे हैं, ये एक रेड कलर का अंदर से होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इनर सरफेस क्या होता है, रेडिश कलर की होती है, ये बहुत शॉर्ट होता है, स्टिफ हेयर्स होते हैं इसके। और जब भी कोई चीज़ इसके हेयर्स को टच करती है तो इसके जो टू लॉब्स होते हैं वो एकदम से बंद हो जाते हैं विद इन द सेकेंड, एंड इस तरीके से वो इंसेक्ट को खा लेता है। यहाँ तक समझ में आया सबको? गुड। अब हम पढ़ेंगे बच्चों सैम्बायोटिक प्लांट्स के बारे में।
अब बच्चों ये कौन से प्लांट्स होते हैं? ये वो प्लांट्स होते हैं बच्चों जो कि दूसरे स्पीशीज के साथ एसोसिएशन में रहते हैं, मतलब अपनी मर्जी से रहते हैं। ये खुद अपना जो फूड है, रिसोर्सेज हैं अपने, उनको शेयर करते हैं। ये क्या मतलब एक म्यूचुअली कह सकते हैं कि एक म्यूचुअली अंडरस्टैंडिंग के साथ रहते हैं, आपस में मित्र बन के रहते हैं। ये आपस में एक दूसरे को हार्म नहीं करते, बल्कि दूसरे को क्या करते हैं, फ़ायदा देते हैं। अगर कोई एक बंदे से एक चीज़ ले रहा है तो वो इन रिटर्न दूसरे को कुछ उसके लिए ही अच्छी चीज़ देगा, ठीक है। तो ऐसे प्लांट्स को हम क्या बोलते हैं, सिम्बायोटिक प्लांट कहते हैं। और जो रिलेशनशिप होता है उसे क्या बोलते हैं, सिम्बायोसिस, ठीक है। इसका सबसे अच्छा बच्चों एग्जाम्पल है लिचेंस। लिचेंस का जो एसोसिएशन है वो किसके साथ होता है, फंगस के साथ एंड माइक्रोस्कोपिक प्लांट जैसे कि ग्रीन एल्गी के साथ। जो फंगस होते हैं, ठीक है, वो क्या करते हैं, एल्गी से अपना न्यूट्रिएंट्स लेते हैं और इन रिटर्न उन्हें क्या करते हैं, शेल्टर प्रोवाइड करते हैं। सो, ताकि वो हार्श कंडीशन जैसे कि लोग जैसे रॉक सरफेसेस होते हैं वहाँ पे ग्रो कर सकें, वरना उनके लिए सर्वाइव करना पॉसिबल नहीं होगा। देख सकते हैं आप ये लिचेंस एंड एल्गी, काई जिसे हम बोलते हैं ना, उस टाइप से। ये कहते हैं बच्चों रूट्स जो होते हैं कुछ प्लांट्स के, जैसे कि पीज हो गई, उसके अंदर बैक्टीरिया होता है जिसको हम बोलते हैं राइजोबियम। ये क्या करते हैं, जो हमारे एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन होता है उसे प्लांट यूजेबल फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, जैसे कि अमोनिया, ठीक है। और उसके इन रिटर्न क्या होता है, प्लांट उन्हें इन रिटर्न क्या देता है, प्रोवाइड करता है न्यूट्रिएंट्स बैक्टीरिया ग्रोथ के लिए। यहाँ तक समझ में आई चारों चीज़ें बच्चों आपको, ठीक है। अब हम आएंगे replenishment of nutrients on the soil, ठीक है। Plant utilises mineral nutrient, plants क्या करते हैं, मिनरल न्यूट्रिएंट्स को यूटिलाइज करते हैं, specially nitrogen present in the soil अपने ग्रोथ के लिए। स्पेशली नाइट्रोजन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, याद रखना, ठीक है। As a result there is a depletion of nitrogen in the soil over a period of time. तो क्या होता है, जब बच्चों प्लांट्स हमारे बार बार नाइट्रोजन का यूज़ करते रहेंगे सॉइल में अपनी ग्रोथ के लिए, तो एक टाइम ऐसा आएगा कि नाइट्रोजन की कमी हो जाएगी सॉइल के अंदर। तो इसके लिए हम क्या करते हैं बच्चों, मैन्योर का यूज़ करते हैं, जिसके अंदर क्या होता है, बहुत सारे नाइट्रोजन होते हैं अपार्ट फ्रॉम, और क्या होता है, पोटेशियम और फॉस्फोरस के साथ, जिसकी ज़रूरत किसके लिए पड़ती है, हमारी प्लांट्स की हेल्दी ग्रोथ के लिए। तो बच्चों यहाँ पे आपका टॉपिक जो है Nutrition in plants ख़त्म हुआ। अगर आपको हमारी वीडियो बच्चों अच्छी लगे तो आप इसे लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए। ऐसे ही हम इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग टॉपिक आपके लिए लाते रहेंगे। आपकी लास्ट वीडियो से बच्चों बहुत अच्छा रेस्पॉन्स मिला है, थैंक यू सो मच। अपना सपोर्ट देते रहिए और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.